हेलो नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आप सभी का आपके अपने YouTube channel HSE Paramount में। दोस्तों आज के हमारे वीडियो का टॉपिक है inspection of piling rig machine, यानी Piling Rig Machine का इंस्पेक्शन कैसे करते हैं। रिग मशीन एक हाइड्रोलिक ऑपरेटेड इक्विपमेंट है जिसका यूज पाइलिंग के दौरान बोरिंग के लिए किया जाता है। तो चलिए वीडियो को शुरू करते हैं और जानते हैं कि Piling Rig Machine के इंस्पेक्शन के दौरान हमें क्या-क्या चीज़ें चेक करना होता है। तो दोस्तों अगर हम रिग मशीन का चेकलिस्ट देखें तो सबसे पहले जो है वो है नेम ऑफ प्रोजेक्ट, यानी किस प्रोजेक्ट में हम काम कर रहे हैं उस प्रोजेक्ट का नाम लिख देना है। नेक्स्ट है नेम ऑफ एजेंसी, यानी जो भी एजेंसी का इंस्पेक्शन हो रहा है उस एजेंसी का नाम यहाँ मेंशन कर देना है। नेक्स्ट है डेट ऑफ इंस्पेक्शन, यानी जिस डेट में हम इंस्पेक्शन कर रहे हैं वो डेट यहाँ मेंशन कर देना है। उसके बाद है इंस्पेक्टेड टीम, यानी जो भी टीम है इंस्पेक्शन में उसका नाम यहाँ पे मेंशन करना है। नेक्स्ट है मेक या मॉडल, यानी मशीन का मेक या मॉडल क्या है उसको यहाँ मेंशन कर देना है, जैसे मैंने सैनी 155 मेंशन किया है। नेक्स्ट है एसेट कोड, यानी एसेट का कोड क्या है या सीरियल नंबर क्या है उसको मेंशन करना है। उसके बाद है ओन बाई, यानी जो भी इसको ओन कर रहा है उसका नाम लिख देना है। नेक्स्ट है ईयर ऑफ मैन्युफैक्चरिंग, यानी मशीन का मैन्युफैक्चरिंग ईयर कौन सा है उसको यहाँ पे लिख देना है। उसके बाद दोस्तों इंस्पेक्शन में जो सबसे पहला पॉइंट चेक करना है वो है is the equipment has third party certificate and displayed, यानी जो रिग मशीन है उसका थर्ड पार्टी सर्टिफिकेट है और वो डिस्प्लेड है कि नहीं। दूसरा जो पॉइंट है is the operator authorised and their authorisation card displayed, यानी जो ऑपरेटर है वो ऑथराइज्ड है और उसका जो ऑथराइजेशन कार्ड है वो डिस्प्ले है कि नहीं। थर्ड है crawler is in good condition, यानी जो रिग मशीन का क्रॉलर है वो गुड कंडीशन में है या नहीं, उसको हमें यहाँ पे यस या नो लिख देना। उसके बाद का जो फोर्थ पॉइंट है दोस्तों वो है is the hoist limit switch in good condition, यानी Kelly का जो हॉइस्ट लिमिट स्विच है वो गुड कंडीशन में है या नहीं। उसके बाद फिफ्थ पॉइंट है is the wire ropes and D shackles condition are good, यानी वायर रोप और डी सेकल जो है उसका कंडीशन सही है या नहीं। उसके बाद का पॉइंट है wire rope drum is in good condition, यानी वायर रोप ड्रम है वो गुड कंडीशन में है या नहीं, उसे यस या नो लिख देना है। सेवेंथ पॉइंट है is the jib angle indicator working, यानी जिब एंगल इंडिकेटर वर्किंग में है या नहीं है। उसके बाद का जो पॉइंट है दोस्तों वो है फ्री रोटेशन और movement of Kelly is okay, यानी Kelly का जो मूवमेंट है वो फ्री है, वो आसानी से रोटेट हो रहा है या नहीं, उसे चेक करना है। नेक्स्ट है is the counter weight is available and secured, यानी मशीन का जो काउंटर वेट है वो अवेलेबल है या नहीं और वो प्रॉपरली सिक्योर है कि नहीं, उसे चेक करना है। उसके बाद है बैंक्समैन और रिगर आर अवेलेबल, यानी मशीन के पास बैंक्समैन या रिगर है या नहीं, उसे चेक करना है। नेक्स्ट पॉइंट है fire extinguisher is available in the rig, यानी रिग मशीन में फायर एक्सटिंग्विशर अवेलेबल है कि नहीं, उसे चेक करना, अगर है तो यस, नहीं है तो नो लिख देंगे। नेक्स्ट है first aid box provided in the rig, यानी first aid box rig machine में अवेलेबल है या नहीं।
थर्टीन पॉइंट है all hydraulic hoses are free from oil leakage, यानी जितनी भी Hydraulic Hoses हैं वो ऑयल लीकेज से फ्री होने चाहिए। अगर है तो यस, नहीं है तो नो लिख देंगे। उसके बाद का पॉइंट है is the condition of battery and lamps are good, यानी जो कंडीशन ऑफ बैटरी और लैम्प्स है वो गुड है या नहीं। नेक्स्ट है स्विंग अलार्म प्रोवाइडेड, यानी रिग मशीन में स्विंग अलार्म अवेलेबल है या नहीं है। नेक्स्ट है is the operating levers और स्टीयरिंग आर गुड, यानी ऑपरेटिंग लीवर्स और स्टीयरिंग गुड कंडीशन में है या नहीं है। उसके बाद है cotter pin provided for boring drum, यानी बोरिंग ड्रम में कॉटर पिन है कि नहीं। नेक्स्ट है is the guards cover and doors are good, यानी मशीन का जो गार्ड कवर और डोर है वो गुड है कि नहीं। उसके बाद है is the operator daily checklist followed, यानी ऑपरेटर के पास जो डेली चेकलिस्ट होता है वो फॉलो हो रहा है कि नहीं, उसे हमें चेक करना है। और सबसे लास्ट जो है is the over hoist limit switch for secondary wire rope is provided, यानी रिग मशीन में एक सेकेंडरी वायर रोप होता है जिसका यूज़ कभी लिफ्टिंग के लिए किया जाता है, उसमें Over Hoist Limit Switch है या नहीं उसे हमें चेक करना है। बाद सबसे लास्ट में दोस्तों नीचे है इंस्पेक्टेड बाय पी एंड एम, यानी पी एंड एम में जो भी इस मशीन का इंस्पेक्शन किया उसका नेम एंड सिग्नेचर। और उसके बाद है इंस्पेक्टेड बाय एस एच ई, यानी सेफ्टी हेल्थ एनवायरनमेंट से जिसने भी इस मशीन का इंस्पेक्शन किया उसका नेम एंड सिग्नेचर।
तो दोस्तों I hope आप लोगों को वीडियो समझ में आया होगा। ऐसे और वीडियोस देखने के लिए सब्सक्राइब करें हमारे चैनल HSE Paramount को। जल्द ही मिलते हैं अगले वीडियो में। Thank you for watching.